खीरे जैसा शाइन करेगा चेहरा आठ बेस्ट फेस पैक से एक टमाटर और खीरे का फेस पैक टमाटर का गुदा और खीरे का रस मिलाकर पेश्ट बना लें इससे अपने चेहरे पर लगाएं और 20 मिनट बाद में धोलें दो, हल्दी और दूद का फेस पैक अगर आप बिल्कुल दुलन जैसा निखार पाना चाती हैं और 1000 रुपे पालर में खर्च करने से बचना भी चाती हैं तो हल्दी और दूद इसमें आपकी मदद करेगा इसके लिए बस आपको हल्दी पाउडर और दूद को मिला कर एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है इस पेस्ट को अपने फेस पर अपलाई करें और 15 मिनिट तक ड्राई होने के लिए छूड दें हजारों की फेशिल के बाद भी इतना अच्छा गलो आपको नहीं मिलेगा यह आपके चेहरे को बहुत ही अच्छा गलो देगा तीन एलोवीरा और खीरे का फेस पैक एलोवीरा जैल और खीरे के रस को अच्छे तरह से मिला कर एक स्मूथ पेस्ट बना ले इसे अपने फेस पर लगाएं और वाश करने से पहले बीस मिनट के लिए छोड़ दें हपते में तीन बार फेस पैक को लगाने से बिल्कुल दुलहन की तरह निखर जाएगी तो अच्छा खीरे का रस हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होता है अगर आपकी सेंसिटिव स्कीन है तो भी आप खीरे का रस लगाएं पैक में भिलाकर लगाएं आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और जो गर्मिया आ रही है तो आप इसको जरूर लगाएं चार सुबह उठकर सूर्य नमस्कार और प्रणयाम करें इसे चहरे पर चमकाती है और मन में सकारात्मक उठजा का संचार होता है पांच फल और सब्जिया खाएं अधिकतर फल और सब्जिया एंटी ऑक्सिडेंट से भर पूर होती है जो आपकी त्वाचा को यंग बनाये रखने का काम करती है धेर सारी पोश्टिकता प्राप्त करने के लिए रंग बिरंगे फल और सब्जिया खाएं जैसे की लौकी, गाजर, टमाटर, आम, रज, संत्रा, आदिका सेवन करें यह आपके चेहरे की चमक को दुगना करेंगे 6. तिल और तिल के तेल में विटामिन E और एंटि ऑक्सिडेंट होते हैं जो तवचा को फ्री रेडिकल्स और अंड केर्णों की शती से बचाता है ये तवचा पर जुर्यों को कम करता है और उम्र के निसान कम करता है इसके इलावा ये तवचा को धूप के हनिकारक प्रभाव से बचाने में मदद करता है साथ चना दाल एक बड़ा चम्मच, कच्चा दूद दो चम्मच, हल्दी चौथई छूटा चम्मच, शहद आदा चम्मच सबसे पहले आप एक कटोरी में चना दाल और कच्छा दूद डाले और कुस देर के लिए रख दे ताकि दाल अच्छे से दूद में मिक्स हो जाए अब इस मिस्टन को मिक्सी में डाल कर पीस ले और एक स्मूद पेस्ट बना ले ताकि यह आपके चेहरे पर आसानी से लग जाए अब इसमें अन सामग्री को डाल दे फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले सबी सामग्रियों को मिलाने के बाद इसे पांच मिनट के लिए साइड में रख दे जब फेस्ट पैक अच्छी तरह से सैट हो जाए तो इसे आप लगा सकती है इसे लगाने से पहले अपने चेहर को ड्राइ करके मौश्राइजर लगा लें यह पैक आप एक बार लगा के देखें आपको बहुती अच्छा फायदा मिलेगा आठा और दूद की मलाई चेहरे पर चमक लाने के लिए इस पैक को बना कर लगाएं इसे बनाना बेहदी आसान है इसके लिए बस एक कटोरी में आप से कम जादा बना सकते हैं हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो वैल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए धन्यवाद